तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और ये जो वीडियो है आप लोगों के ट्वेल्थ क्लास के दिगंत हिंदी का जो चैप्टर नंबर थ्री है इसका Part_2 है, यानी कि पार्ट वन में मैं आप लोगों को ऑलरेडी jaiprakashnarayan के बारे में बता चुकी हूँ, जो कि इस चैप्टर के आप बोल सकते हैं लेखक हैं। ठीक है, इस वीडियो में हम लोग चैप्टर पढ़ेंगे जो कि इस चैप्टर का नाम है Sampurn Kranti. ठीक, और पार्ट वन के ही वीडियो में मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ कि Sampurn Kranti की शुरुआत कब से हुई थी, तो पाँच जून उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी से। ठीक, Sampurn Kranti का नेतृत्व किसने किया, तो jaiprakashnarayan ने किया था। jaiprakashnarayan पाँच जून उन्नीस सौ चौहत्तर को पटना के गांधी मैदान में स्पीच यानी कि भाषण दिए और उसी वक्त Sampurn Kranti का नारा दिए थे। jaiprakashnarayan Indira गांधी की सत्ता को उखाड़ फेंक देना चाहते थे, क्योंकि देखिए jaiprakashnarayan को इंदिरा गांधी से कोई दुश्मनी नहीं थी, ये खुद अपने मुंह से बात बोले थे। jaiprakashnarayan जो है पटना के गांधी मैदान में जब स्पीच दे रहे थे, लाखों की संख्या में तादाद इकट्ठी हुई थी, भीड़ इकट्ठी हुई थी। उस वक्त jaiprakashnarayan खुद ये बात बोले थे कि मुझे किसी से कोई दुश्मनी नहीं है, मुझे किसी से कोई झगड़ा नहीं है, हमें तो इंदिरा से भी कोई झगड़ा नहीं है, हमें सिद्धांतों से झगड़ा है, नीतियों से झगड़ा है और कार्यों से झगड़ा है। जो कार्य गलत होंगे, जो नीतियाँ गलत होंगी, जो सिद्धांत और प्रिंसिपल गलत होंगे और जो ये काम करेगा उसका मैं विरोध करूँगा। अभी सत्ता पर इंदिरा गांधी है, इंदिरा गांधी के शासन शासनकाल में ये सब हो रहा है, सिद्धांत, नीतियाँ, कार्य सब गलत हो रहे हैं, इसीलिए मैं इंदिरा गांधी का विरोध कर रहा हूँ। अगर इंदिरा गांधी के जगह पर कोई और भी रहता तो भी मैं उसका विरोध करता, क्योंकि जहाँ पर मैं गलत काम देखता हूँ कि गलत काम हो रहा है, गलत नीतियाँ बन रही हैं, वहाँ पर मैं विरोध करता हूँ। यहाँ तक कि जब बापू जो थे महात्मा गांधी, महात्मा गांधी कोई भी बात करते, कोई भी काम करते, अगर उसमें मुझे कोई गलत काम दिखाई देता, ठीक है, तो मैं वहाँ पर विरोध करता था कि मैं इस तरह नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो महात्मा गांधी भी मुझको नहीं बोला करते थे, नहीं डांटते थे, क्योंकि मैं सही जगह पर बोलता था। और इसीलिए मैं अभी जो देख रहा हूँ भारत का सिचुएशन, यूपी और बिहार का सिचुएशन बहुत ही मतलब बद से बदतर हो गया है। भूख है, महंगाई है, भ्रष्टाचार है, बेरोजगारी है, और इसीलिए मैं इंदिरा गांधी की क्या कर रहा हूँ, विरोध कर रहा हूँ। और ये Sampurn Kranti kyu huiजोइसका रीज़न भी मैं आप लोगों को बता दी। पूरे भारत की स्थिति अच्छी नहीं थी, उसी तरह यूपी और बिहार का हालत था, मतलब आप बोल सकते हैं यूपी और बिहार से ही Sampurn Kranti की शुरुआत हुई थी, क्योंकि यूपी और बिहार के छात्र ही छात्र आंदोलन किए थे और छात्र आंदोलन से ही Sampurn Kranti की शुरुआत हुई। और इस क्रांति में ज़्यादातर छात्र और युवा शामिल थे, बड़े बूढ़े लोग भी थे, लेकिन आप बोल सकते हैं ज़्यादातर छात्र और युवा जो नौजवान थे वो शामिल थे। आज़ादी के सत्ताईस अट्ठाईस साल के बाद भी भारत की स्थिति जो थी वो दयनीय थी। यूपी बिहार का उसी तरह हालत था, भूख, महंगाई, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार, ये सब कुछ था। घुसखोरी चलती थी, रिश्वतखोरी चलती थी, नौकरी नहीं मिलती थी। ठीक है, मतलब शिक्षा जो थी वो वो सुव्यवस्थित नहीं थी। शिक्षा की व्यवस्था ही एकदम घटिया। अगर स्टूडेंट किसी भी तरह पढ़ाई कर भी लेते, अपनी पढ़ाई पूरी कर लेते तो उनको नौकरी नहीं मिलती थी, ठीक है। बेरोज़गारी हटाओ का नारा देकर बेरोज़गारी और बढ़ती ही जाती थी, ठीक है। तो इस तरह होता था। चुनाव में मुखिया खड़े होते थे, पाँच साल के बाद ही दिखाई देते थे जब चुनाव होता था, ठीक है। और जब चुनाव जीत जाते तो मुखिया कहाँ गए, क्या कर रहे हैं, कोई किसी को भी कुछ भी नहीं मालूम, ठीक है। और मुखिया जो है ना, सिर्फ जो बड़े बड़े जाति के लोग थे, ठीक, आप बोल सकते हैं जिनके पास ज़्यादा पैसा था वही लोग मुखिया के चुनाव में उठते थे या फिर किसी भी चुनाव में उठा करते थे। और जो गरीब लाचार लोग हैं, अगर उनके पास योग्यता है चुनाव लड़ने की तो वो पैसे की कमी की वजह से चुनाव में नहीं खड़े होते थे। तो ये सारा सिस्टम जो था, ये सारे रीज़न की वजह से जो है ना संपूर्ण क्रांति का जो घोषणा आप बोल सकते हैं, संपूर्ण क्रांति का नारा jaiprakashnarayan 5 जून 1974 को दे दिए पटना के गांधी मैदान में। और उसी वक्त जो है ना पटना के गांधी मैदान में ये स्पीच दिए थे पूरे जनता के अंदर जोश जगाने के लिए, उत्साह जगाने के लिए, ठीक। तो उसी स्पीच, उसी भाषण को आप लोगों को पढ़ना है जो कि आप लोगों के इस चैप्टर में दे दिया गया है, ठीक। तो चलिए मैं आप लोगों को ये jaiprakashnarayan क्या स्पीच दिए थे उस दिन, ये सारा मैं आप लोगों को पढ़कर बताती हूँ, ठीक। जोश जगा देने वाली ये क्या है, स्पीच है। तो देखिए, जिस तरह हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी हैं श्री नरेंद्र मोदी जी, वो अपना स्पीच शुरू करते हैं। जब वो अपनी स्पीच, भाषण की शुरुआत करते हैं तो उनका डायलॉग क्या है, मेरे सवा सौ करोड़ देशवासियों नहीं तो मित्रों, यही कहकर ना शुरुआत करते हैं। बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर जो है ना jaiprakashnarayan, देखिए ये अपनी स्पीच की शुरुआत किस तरह कर रहे हैं। बिहार प्रदेश छात्र संघर्ष समिति के मेरे युवक साथियों, बिहार प्रदेश, देखिए यहाँ पर बिहार और प्रदेश यानी कि उत्तर प्रदेश दोनों की बात बोल रहे हैं, ठीक है। तो बिहार प्रदेश के असंख्य नागरिक भाइयों और बहनों, अभी अभी रेणु जी ने जो कविता पढ़ी, अनुरोध तो वास्तव में उनका था, सुनाना तो वो चाहते थे। देखिए यहाँ पर जो है ना रेणु जी की बात आ रही है। देखिए इस चैप्टर में जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो सारा चीज़ मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ, ठीक। तो यहाँ पर जो है jaiprakashnarayan स्पीच में सबसे पहले बोले हैं कि रेणु जी ने जो कविता अभी अभी सुनाई, वो कविता वो सुनाना चाहते थे और मुझसे पूछे कि क्या मैं ये कविता सुना दूँ, भरी सभा में लाखों की तादाद में लोग इकट्ठा हुए हैं तो मैं ये कविता सुनाऊँ। तो अ, मैंने कहा, jaiprakashnarayan बोल रहे हैं कि मैंने कहा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, सुनाइए कविता, ठीक है। और जब रेणु जी ने अभी अभी कविता सुनाई और जब मैं इस कविता को सुना तो मेरी पुरानी यादें, पुरानी स्मृतियाँ जागृत हो गई और मेरा हृदय जो है वो भर उठा। आपको शायद मालूम ना होगा कि जब मैं वेल्लोर अस्पताल के लिए रवाना हुआ था तो जाते समय मद्रास में 2 दिन अपने मित्र श्री ईश्वर अय्यर के साथ रुका था। देखिए यहाँ पर जो है ना jaiprakashnarayan क्या बोल रहे हैं कि जो रेणु जी ने कविता पढ़ी उससे मेरी यादें ताज़ा हो गई, पुरानी यादें, पुरानी स्मृतियाँ जो है ना मेरे हृदय को जागृत कर दी और मेरे, मेरा जो हृदय है वो भर उठा। और आपको शायद मालूम नहीं होगा, कौन बोल रहे हैं ये jaiprakashnarayan, पूरी जितने भी लाखों की तादाद में लोग इकट्ठा हुए थे, भरी सभा में लोग बैठे थे, उनसे ये सारा बात बोल रहे हैं कि आप लोगों को मालूम नहीं होगा कि जब मैं वेल्लोर अस्पताल के लिए रवाना हुआ था, यानी कि वेल्लोर अस्पताल जा रहा था, तो मैं श्री ईश्वर अय्यर के यहाँ दो दिन के लिए रुका था। जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है मैं यहाँ पर बोर्ड पर लिख दी हूँ। वेलोर अस्पताल के लिए मैं जब जा रहा था तो श्री ईश्वर अय्यर के यहाँ दो दिन के लिए रुका था और वहाँ दिनकर जी और गंगा बाबू मिलने आए थे। दिनकर जी और गंगा बाबू दोनों लोग मिलने आए थे, बल्कि गंगा बाबू तो साथ ही रहते थे और दिनकर दिनकर जी बड़े प्रसन्न दिखे, यानी कि खुश दिखे दिनकर जी। उन्होंने अभी हाल ही की कुछ अपनी कविताएं सुनाई और मुझसे कहा कि आपने जो आंदोलन शुरू किया है, जितनी भी मेरी आशाएं आपसे लगी हुई थी उन सब की पूर्ति आपके इस आंदोलन में मैं देखता हूँ। ठीक है, ये जो दिनकर जी हैं jaiprakashnarayan के मित्र दोस्त रहते हैं, तो jaiprakashnarayan श्री ईश्वर अय्यर के यहाँ रुके रहते हैं, तो दिनकर जी गए रहते हैं जयप्रकाश से मिलने के लिए और जाकर दिनकर जी jaiprakashnarayan से कुछ कविताएं सुनाते हैं और कहते हैं दिनकर जी jaiprakashnarayan से कि आपने ये जो आंदोलन शुरू किया है, आपसे जितनी भी मेरी आशाएं लगी हुई थी, मुझे लगता है कि आपके इस आंदोलन से मेरी सभी आशाएँ पूरी हो जाएंगी। ठीक है, अब देखिए आगे jaiprakashnarayan क्या कह रहे हैं कि क्रांतिकारी वे विचार होंगे जिन पर अमल करना आसान नहीं होगा। अमल करने के लिए बलिदान करना होगा, कष्ट सहना होगा, गोली और लाठियों का सामना करना होगा, जेलों को भरना होगा, ज़मीनों की कुर्कियाँ होंगी, ये सब होगा। ठीक है, ये क्रांति है मित्रों और संपूर्ण क्रांति है। यहाँ पर जो है ना jaiprakashnarayan बोल रहे हैं कि क्रांतिकारी वे विचार होंगे, क्रांति करना इतना आसान नहीं है, ये सब आप लोगों को करना होगा, कष्ट सहना होगा, गोलियों और लाठियों का सामना करना होगा, ठीक, ज़मीनों की कुर्कियाँ होंगी, ये सब होगी क्योंकि ये क्रांति है, संपूर्ण क्रांति है। अब देखिए यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू बोलते हैं, यानी कि हमारे नेहरू चाचा, जब jaiprakashnarayan स्पीच दे रहे थे उसी बीच जो है ना नेहरू चाचा बोले कि अभी न जाने कितने मीलों इस देश की जनता को जाना है उस स्वराज को प्राप्त करने के लिए जिसके लिए देश के हज़ारों लाखों जवानों ने कुर्बानियां दी है। यहाँ पर जवाहरलाल जवाहरलाल नेहरू जो है, यानी कि हमारे नेहरू चाचा, वो बोल रहे हैं कि अभी न जाने कितने मीलों दूर इस देश की जनता को जाना है, अभी बहुत दिल्ली भी दूर है, बहुत ज़्यादा अभी हम लोगों को कष्ट सहना होगा, बहुत ज़्यादा संघर्ष करना होगा उस स्वराज को प्राप्त करने के लिए जिसके लिए देश के हज़ारों लाखों जवानों ने कुर्बानियाँ दी थी, जिसके लिए सरदार भगत सिंह, उनके साथ ही बंगाल के सारे क्रांतिकारी साथी, महाराष्ट्र के साथी, देश भर के क्रांतिकारी सभी गोली का निशाना बने या तो फांसी पर लटकाए गए। ठीक है, जिस पर जिस स्वराज के लिए लाखों लाख देश की जनता बार बार जेलों की भर्ती रही, लेकिन आज 27-28 वर्ष के बाद का जो स्वराज है उसमें जनता कराह रही है, भूख है, महंगाई है, भ्रष्टाचार है, कोई काम नहीं जनता का निकलता है बगैर रिश्वत दिए। सरकारी दफ्तरों में, बैंकों में हर जगह टिकट लेना है, उसमें जहाँ भी हो जहाँ भी हो रिश्वत के बगैर काम नहीं चल काम नहीं जनता का होता है। ठीक, हर प्रकार के अन्याय के नीचे जनता दब रही है, शिक्षा जो संस्थाएं हैं वो भ्रष्ट हो रही हैं और हमारे नौजवानों का जो भविष्य है वो अंधेरे में पड़ा हुआ है, जीवन उनका नष्ट हो रहा है। शिक्षा दी जाती है, गुलामी की शिक्षा दी जाती है, शिक्षा पाकर दर दर ठोकरें खाना।
शिक्षा पाकर दर दर ठोकरें खाना नौकरी के लिए, और नौकरी जो है ना वो मिलती ही नहीं है। दिन पर दिन बेरोजगारी बढ़ती ही जाती है, गरीब की बेरोजगारी तो और भी ज़्यादा बढ़ती जाती है। गरीबी हटाओ का नारा ज़रूर लगता है, लेकिन गरीबी कम नहीं होता और भी बढ़ती ही चली जाती है, ठीक। तो अब यहाँ पर जो है ना jaiprakashnarayan, ये कौन बोल रहा था? ये जवाहरलाल नेहरू यानी कि हमारे नेहरू चाचा बोल रहे थे। अब जो है jaiprakashnarayan बोल, बोले कि तो मित्रों आज की ये स्थिति है, सुन लिए, हमारे नेहरू चाचा जो है वो सारा स्थिति बता दी है हमारे भारत की, आज ये स्थिति है। और इस स्थिति में वहाँ दिनकर जी ने कुछ हमें अपने शब्द सुनाए, बड़े हृदयग्राही थे। और उसी रात जब विदा हुए, उसी रात को हमारे मित्र रामनाथ जी गोयनका इंडियन एक्सप्रेस के मालिक के घर पर वह मेहमान थे। देखिए यहाँ पर मैं लिख दी हूँ रामनाथ जी गोयनका, जवाहरलाल नेहरू जो भी कुछ बोले मैं आप लोग को बता दी। और ना रामनाथ जी गोयनका जो है वो इंडियन एक्सप्रेस के मालिक रहते हैं, याद रखिएगा। और ये कौन है? तो jaiprakashnarayan के मित्र रहते हैं रामनाथ जी गोयनका, जो कि इंडियन एक्सप्रेस के मालिक रहते हैं, ठीक है। दिनकर जी जो थे ना, यही रामनाथ जी गोयनका के यहाँ ठहरे हुए थे मेहमान बनकर, ठीक है। लेकिन अचानक रात को जो है ना दिल का दौरा पड़ा और तीन मिनट में उनको अस्पताल पहुँचाया गोयनका जी ने, तीन मिनट में। यानी कि यहाँ पर बोला जा रहा है कि दिनकर जी जो रामनाथ जी गोयनका के यहाँ मेहमान बनकर इनके घर ठहरे हुए थे, तो रात ही को दिनकर जी का दिल का दौरा पड़ गया एकदम रात को, और तीन मिनट में जो है ना रामनाथ जी गोयनका अस्पताल पहुंचाए थे, तीन मिनट में, ठीक है। और विलिंगडन नर्सिंग होम शायद उसे कहते हैं, यानी कि उस अस्पताल का नाम था विलिंगडन नर्सिंग होम, ठीक है। और सारा इंतजाम था वहाँ पर, ठीक है। और उसी रात जो है ना दिनकर जी का निधन हो गया, यानी कि दिनकर जी की मौत हो गई, वो भी छोड़कर चले गए। इतना मेरे मतलब इतने अच्छे मेरे इतने प्यारे मित्र थे और उनका निधन हो गया उस रात, ठीक। और यहाँ पर बोल रहे हैं आगे, आज लगता है हमारे दो मित्र की कितनी कमी है। यहाँ पर दो मित्र jaiprakashnarayan जो है ना, दो मित्र बोल रहे हैं उस स्पीच में, किसको किसको, एक तो दिनकर जी को जो कि जिनका पूरा नाम रहता है रामधारी सिंह दिनकर, और एक बोल रहे हैं बेनीपुरी जी को जो कि जिनका पूरा नाम रहता है रामवृक्ष बेनीपुरी। और दोनों जन जो है ना लेखक रहते हैं, कविता और आप बोल सकते हैं कविता दोहे वगैरह लिखते हैं, कहानियाँ वगैरह लिखते हैं, दोनों लेखक रहते हैं, ठीक है। तो वही बोल रहे हैं यहाँ पर, हमारे दो मित्र की कितनी कमी है, आज हमारे भाई बेनीपुरी जी होते हैं तो उनकी लेखनी में जो ताकत थी, आज के जुलूस का, आज की सभा का जो वर्णन वह देते, एक एक शब्द, एक एक शब्द में अंगार होता। यहाँ पर बोल रहे हैं jaiprakashnarayan अपने दोस्त बेनीपुरी जी को भी, राम वृक्ष बेनीपुरी जी को बोल रहे हैं कि अगर आज मेरा भाई बेनीपुरी जी होते ना तो उनकी लेखनी में जो ताकत थी ना, आज के जुलूस का, आज की सभा का जब वर्णन वह देते, एक एक शब्द में अंगार होता।
ठीक, इतिहास याद रखता वो क्या लिखते। आज दिनकर की जो कविता लिखते उसमें भी भारत के नव निर्माण के लिए जो देश के युवकों और छात्रों और देश के साधारण व्यक्तियों, नर और नारियों के द्वारा आज से हो रहा है शुरू प्रारंभ हो गया था, यह कविता इस नवीन क्रांति का एक अमर साहित्य बन जाता। मतलब ये दोनों जन अगर जिंदा रहते हैं तो जो कुछ भी लिखते हैं, जो भी कविता लिखते हैं, वो एक अमर साहित्य बन जाता, ठीक, पूरी दुनिया याद रखती। ठीक है, मैं तो थक गया हूँ लेकिन आज बड़ी भारी जिम्मेदारी मेरे, मतलब यहाँ पर बोल रहे हैं कि मैं तो थक गया हूँ लेकिन आज बड़ी भारी जिम्मेदारी हमारे कंधों पर आई है और मैंने इस जिम्मेदारी को अपनी तरफ से मांग करके नहीं लिया है, तरुणों यानी कि छात्रों से बराबर कहता रहा हूँ। ठीक, यहाँ पर जो है ना बोल रहे हैं कि ये जो जिम्मेदारी संपूर्ण क्रांति का जो मैं जिम्मेदारी लिया हूँ ये खुद मैं अपने आप से मांग कर नहीं लिया हूँ, बल्कि छात्र, जितने भी छात्र और युवा लोग थे वो मेरे पास आए थे। ठीक है, और मैं कहता था कि हम बूढ़े हो गए हैं, हमारी सलाह ले लीजिए, मतलब दो हम दूसरी पीढ़ी के हो गए हैं, आप तो नई पीढ़ी के लोग हैं। ये कौन बोल रहे हैं? jaiprakashnarayan बोल रहे थे। जितने भी छात्र लोग आए थे, युवा लोग आए थे jaiprakashnarayan से कहने के लिए कि आप संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व कीजिए, तो उस वक्त जो है ना jaiprakashnarayan कह रहे थे कि हम बूढ़े हो गए हैं, हमारी सलाह ले लीजिए, हम दूसरी पीढ़ी के हो गए हैं, आप लोग नई पीढ़ी के लोग हैं, देश का भविष्य आपके हाथ में है, उत्साह है आपके अंदर, शक्ति है आपके अंदर, जवानी है आपके अंदर, आप नेता बनिए, मैं आपको सलाह दूंगा। तो छात्र, जितने भी छात्र थे, जितने भी युवा लोग थे, उन्होंने कहा जयप्रकाश जी मार्गदर्शन से काम नहीं चलेगा, यानी कि मार्गदर्शन से सिर्फ बताने से काम नहीं चलेगा, आपको नेतृत्व स्वीकार करना पड़ेगा, आपको संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व करना ही पड़ेगा। मैं टालता रहा, टालता रहा, लेकिन अंत में मैं वेल्लोर जाते समय लास्ट में जो है ना jaiprakashnarayan मान गए और बोले कि ठीक है, मैं इस क्रांति का नेतृत्व करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन आप हमारी बात को मानिए, जो मैं शर्त रख रहा हूँ उसको मानिए। देखिए, छात्रों से भी और आप सबसे भी ये अनुरोध है कि नाम के लिए मुझे नेता आप लोग नहीं बनाइए। मैं इस क्रांति का नेतृत्व करने के लिए तैयार हूँ, नेता बनने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मुझे नाम के लिए, नाम के लिए नेता नहीं बनना है। मुझे सामने खड़ा करके और कोई हमें पीछे से डिक्टेट करे कि मुझे क्या करना है, ये मैं बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करूँगा और मैं कल ही छोड़ दूँगा इसको। ठीक, मुझे कोई ये नहीं बताएगा कि मुझे क्या करना है। मैं सबकी सलाह लूँगा, तालियां नहीं, आप हमारी बात को ध्यान से सुनिए, मैं सबकी सलाह सुनूंगा, सबकी बात मानूंगा। ठीक है, छात्रों की बात जितनी भी ज़्यादा होगा, जितनी भी समय मेरे पास होंगे उनसे बहस करूंगा, ठीक, समझूंगा और अधिक से अधिक उनकी बात मैं स्वीकार करूंगा। ठीक है, आपकी बात स्वीकार करूंगा, जन संघर्ष समितियों की बात स्वीकार करूंगा, लेकिन फैसला मेरा होगा। कोई हमें ये नहीं बताएगा कि मुझे क्या करना चाहिए। जो भी मैं फ़ैसला लूँगा अंतिम फ़ैसला मेरा होगा और जो भी मैं फ़ैसला लूँगा ना वो सबको मानना होगा, आपको भी मानना होगा और सभी लोगों को मानना होगा। तब बोलिए, ठीक है, तब इसे नेतृत्व कोई, तब इस नेतृत्व का कोई मतलब है और तभी ये क्रांति जो है ना सफल हो सकती है। नहीं तो आपस के झगड़ों में, बहसों में पता नहीं हम किधर से किधर बिखर जाए और क्या नतीजा निकलेगा ये कोई नहीं जानता। तो अगर आप लोगों को ये मेरी शर्त स्वीकार है तो आप लोग बोलिए।
चाहे कुछ भी हो जाए मैं सबकी सलाह लूँगा, लेकिन अंतिम फैसला मेरा होगा, मैं जो कहूँगा वही सबको मानना होगा, तब मैं ये नेतृत्व करने के लिए तैयार हूँ इस क्रांति का। तो सभी लोग बोले कि ठीक है, आप जो बोलेंगे अंतिम फैसला जो भी आपका होगा वो सभी लोग मानेगा, ठीक है, तो आप ही नेतृत्व कीजिए। तभी जो है ना jaiprakashnarayan इस क्रांति का नेतृत्व किए थे, नेता बने थे, ठीक है। और उसके बाद से देखिए आगे बोल रहे हैं, बहुत दिनों में सार्वजनिक जीवन में हूँ। 1921 में जनवरी के महीने में इसी पटना कॉलेज में आईएससी का विद्यार्थी था। यहाँ पर बोल रहे हैं jaiprakashnarayan कि जनवरी के महीने में 1921 में मैं इसी पटना कॉलेज में आईएससी का स्टूडेंट था। लेकिन जब गांधी जी असहयोग आंदोलन चलाए थे ना, असहयोग आंदोलन, तो उसमें गांधी जी बोले थे कि अंग्रेज़ों का संपूर्ण बहिष्कार करो, अंग्रेज़ों का कोई भी सामान यूज़ मत करो, यहाँ तक कि उसके स्कूल में भी पढ़ने के लिए मत जाओ। तो गांधी जी के कहने पर ही मैं स्कूल छोड़ दिया था। पटना कॉलेज में मैं जो आईएससी का स्टूडेंट था वो मैं पढ़ाई छोड़ दिया था सिर्फ गांधी जी के कहने पर। और गांधी जी अचानक ही इस आंदोलन को बंद कर दिया, असहयोग आंदोलन को। तो फिर मेरी डेढ़ साल जो है ज़िंदगी यूं ही बीत गई, ठीक, अचानक बंद कर देने से। अब वही बोले थे कि पढ़ाई छोड़ दो, अंग्रेज़ों के स्कूल में मत पढ़ो, और अचानक वही आंदोलन बंद कर दिए, तो फिर मेरी ज़िंदगी डेढ़ साल यूं ही बीती। लेकिन चूंकि मैं साइंस का स्टूडेंट था, ठीक, तो राजेंद्र बाबू के सचिव या मंत्री या फिर मित्र, आप जो बोलना है बोलिए, मथुरा बाबू जो थे उनके जमाता बाबू फुलदेव सहाय वर्मा थे, उनके पास मुझे भेज दिया गया। फुलदेव बाबू के साथ रहो, उनकी लेबोरेटरी में, उनकी प्रयोगशाला में कुछ प्रयोग करो और उनसे कुछ सीखो। मदन मोहन मालवीय जी के लिए मेरे हृदय में पूजा का भाव है, परंतु विश्वविद्यालय में, हिंदू विश्वविद्यालय में भी दाखिल होने के लिए मैं तैयार नहीं था। मैं विदा, बिहार विद्यापीठ से मैंने आईएससी की परीक्षा दी थी। कौन से? तो बिहार विद्यापीठ, याद रखिएगा, बिहार विद्यापीठ से जो है ना आईएससी की ये परीक्षा दिए थे jaiprakashnarayan, ठीक। अब देखिए बोल रहे हैं कि अ, उसके बाद बचपन में जब मैं हाई स्कूल में था, मैंने स्वामी सत्यदेव के भाषण सुने थे अमेरिका के बारे में। कोई धनी घर का नहीं हूँ, थोड़ी सी खेती और पिताजी नहर विभाग में जिलादर और बाद में रेवेन्यू असिस्टेंट्स हुए। देखिए यहाँ पर अपने पिताजी के बारे में बता रहे हैं कि मैं कोई धनी घर से नहीं हूँ, थोड़ी सी खेती और पिताजी नहर विभाग में जिलाधर है। उसके बाद से वो रेवेन्यू असिस्टेंट बन गए और नॉन गजटेड ऑफिसर थे वो, और उनकी हैसियत नहीं थी कि मुझे अमेरिका भेज कर पढ़ाएँ। लेकिन फिर भी जो है ना jaiprakashnarayan अमेरिका पढ़ने के लिए गए थे। पार्ट वन में मैं आप लोग को बता चुकी हूँ, 1922 में हो गए थे अमेरिका पढ़ाई करने के लिए। तो वही बोल रहे हैं कि मेरी इच्छा थी कि आगे पढ़ना है मुझे, आंदोलन तो गिराव पर आ गया है, चढ़ाव पर था, उतर चुका है, इसी बीच में अमेर-, अमेरिका से कुछ शिक्षा प्राप्त करके आ जाऊं, और इसीलिए मैं अमेरिका चला गया। अमेरिका गया और कुछ लोग जो है हमारे, अब पता नहीं इनको किस नाम से बुलाऊं, मुझे आज वर्षों से गालियां देते रहे हैं। कितनी गालियां मुझे दी हैं, चूँकि हमारे, चूँकि अमेरिका में मैंने पढ़ा इसलिए मैं अमेरिका का दलाल हूँ। मतलब कुछ लोग हैं, अब पता नहीं उनको किस नाम से पुकारूं, मैं अमेरिका गया था पढ़ने के लिए तो उन लोगों को लगा कि मैं अमेरिका गया हूँ मतलब राजनीति करने के लिए, और मुझे अमेरिका का दलाल ही समझने लगे। ठीक है, निक्सन को दे दो तार, जयप्रकाश की हो गई हार, ये नारे लगाए गए यहाँ पर इंडिया में, भारत में। जब मैं अमेरिका पढ़ाई करने के लिए गया, गया था, मुझे अमेरिका दलाल, अमेरिका का दलाल कहा जाने लगा और ये नारे लगे थे, निक्सन दो, निक्सन को दे दो तार और जयप्रकाश की हो गई हार। उस वक्त अमेरिका का जो राज, आप बोल सकते हैं अमेरिका पर जिसका शासन चल रहा था वो निक्सन था। ठीक है, तो मित्रों अमेरिका के, अमेरिका में बगानों में मैंने काम किया, कारखानों में काम किया, लोहे के कारखानों में, जहाँ जानवर मर, मारे जाते हैं उन कारखानों में काम किया। जब यूनिवर्सिटी में पढ़ता था तो छुट्टियों में काम करके इतना कमा लेता था कि कुछ खाना हम तीन चार विद्यार्थी मिलकर पकाते थे। देखिए इन, इनकी हैसियत नहीं थी कि अमेरिका जाकर पढ़ाई करें, लेकिन फिर भी अमेरिका गए थे पढ़ने के लिए और वहाँ पर काम करके पढ़ा करते थे। अमेरिका के बगानों में काम करते थे, कारखानों के, लोहे के कारखानों में काम करते थे, जानवर जहाँ मर जाते थे वहाँ पर ये काम करते थे। तो कोठरी में कई आदमी मिलकर रहते थे, रुपया बचा लेते थे, कुछ कपड़े खरीदने, कुछ फीस के लिए, और बाकी हर दिन रविवार को छुट्टी भी नहीं रहती थी। एक दिन रेस्टोरेंट में, होटल में, या फिर बर्तन धोया या फिर वेटर का काम किया, ये सारा काम किए थे, बर्तन धोने का काम, वेटर का काम, ये सब कुछ किए थे और जो भी पैसा मिलता था वो ये पढ़ाई करते थे। ठीक है, और उसके बाद से यहाँ पर बोल रहे हैं कि बराबर दो तीन लड़के कितने वर्षों तक दो चारपाई पर नहीं थी, मतलब दो चारपाई नहीं थी कमरे में, एक चारपाई पर मैं और कोई ना कोई अमेरिकन लड़का रहता था, हम दोनों साथ सोते थे, एक रजाई हमारी होती थी। इस गरीबी में मैं पढ़ा हूँ। इतवार के दिन या कुछ और टाइम में यह जो होटल का काम है उसको छोड़ करके जूते साफ़ करने का काम, शू साइन पार्लर में उससे ले करके कमोड साफ़ करने का काम होटलों में करता था। ठीक है, और जब बीए पास कर लिया, स्कॉलरशिप मिल गई, तीन महीनों के बाद असिस्टेंट हो गया और डिपार्टमेंट का ट्यूटोरियल क्लास लेने लगा, तो कुछ आराम से रहा। और इस बीच इन लोगों से पूछिए, मेरे इतिहास ये जानते हैं और जानकर भी मुझे गालियाँ देते हैं। ये लोग मुझे अमेरिका का दलाल कर, दलाल कहते हैं, और ये क्या ये लोग मेरा इतिहास नहीं जानते कि मैं वहाँ पर किस लिए गया था और मैं क्या क्या काम किया। ये सारे इतना नीचा वाला काम, इतने नीचे जाति का भी काम करके मैं पढ़ाई किया हूँ, इतना सारा, इतना मेहनत किया हूँ पढ़ाई करने के लिए। ठीक है, और ये लोग मुझे गालियाँ देते हैं, अभी तक गालियाँ देते हैं। अमेरिका में विस्कॉन्सिन में मेडिसन में मैं घोर कम्युनिस्ट था। ये देखिए विस्कॉन्सिन मेडिसन, ये विश्वविद्यालय का नाम है जहाँ पर jaiprakashnarayan पढ़ाई करते थे। ठीक, वह लेनिन का ज़माना था और उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में लेनिन मर गया, मतलब अमेरिका में ले, लेनिन का शासन था। ठीक, और वहाँ पर जो है ना ये मार्क्सवादी बन गए थे jaiprakashnarayan। आज से तीन दिन हुए गफूर साहब मिलने आए थे। गफूर साहब देखिए मैं लिखी भी हूँ, अमेरिका का दलाल jaiprakashnarayan को कहा गया, ये भी मैं लिख दी हूँ। और उसके बाद से गफूर साहब मिलने के लिए आए थे। गफूर साहब कौन थे? तो उस वक्त जब पाँच जनवरी उन्नीस सौ चौहत्तर को jaiprakashnarayan उस पटना के गांधी मैदान में भाषण दे रहे थे ना, तो बिहार के मुख्यमंत्री थे उस वक्त के अब्दुल गफूर। तो वही बोल रहे हैं कि एक बात मुझे जो आप लोगों से कहनी है सरकार के बारे में, वो ये है कि 3 दिन हुए गफूर साहब यानी कि अब्दुल गफूर जो है ना वो मिलने के लिए आए थे, बहुत प्रेम से मिले। उसके दो तीन उसके दो तीन दिन के बाद चंद्रशेखर बाबू मिलने आए, बहुत प्रेम से मिले। लेकिन प्रधानमंत्री से लेकर के दीक्षित जी से नीचे सब लोग मुझे डेमोक्रेसी का सबक सिखाते हैं। इनमें से किसी को भी कोई अधिकार नहीं है कि jaiprakashnarayan को लोकतंत्र की शिक्षा दें, लेकिन वे jaiprakashnarayan को शिक्षा देने की हिम्मत करते हैं। और इनकी ज़रा हरकत तो देखिए, इतने लोग आते हैं मेरे पास, एक एक करके आ रहे हैं लोग और मुझको डेमोक्रेसी यानी कि लोकतंत्र की शिक्षा दे रहे हैं। इनकी इतनी हिम्मत और ज़रा इनकी हरकत तो देखिए, मैं आप लोगों को बताता हूँ। शांतिमय प्रदर्शन, शांतिमय जुलूस के लिए हज़ारों लोग आ रहे हैं, प्रदेश के कोने कोने से छात्र आ रहे हैं, किसान आ रहे हैं, मजदूर आ रहे हैं, मध्यम वर्ग के लोग आ रहे हैं, कहीं पैदल आ रहे हैं, कुछ बस से आ रहे हैं, कहीं रेलों से आ रहे हैं, कोई ट्रक भाड़े पर ले करके डीजल अपना खरीद करके लेकर आ रहे हैं। जहाँ तहाँ इनको रोका गया है, पीटा गया है, छात्रों को, लड़कों को पीटा गया है और गिरफ्तार किया गया है, अनायास कोई कारण नहीं है। और ये मुझको एक एक करके आकर मीठी मीठी बात करे और लोकतंत्र की शिक्षा दे रहे हैं। और ज़रा इनका हरकत तो देखिए, जहाँ तहाँ इनको लोगों को लोग कर पीटा, रोक कर पीटा गया है, छात्रों को पीटा गया है। ऐसे ऐसे ये लोग हरकत कर रहे हैं और आकर मेरे पास मीठी मीठी बात कर रहे हैं और लोकतंत्र की शिक्षा दे रहे हैं। मैं नहीं जानता कि अंग्रेजी सरकार के ज़माने में भी इस प्रकार का व्यवहार कभी हुआ हो। लोग रेलों से उतार दिए गए, बसों से उतार दिए गए, टिकट था उनके पास, बेटिकट लोग थे, उनको भी उतार दिया गया अलग। मुजफ्फरपुर की रिपोर्ट अपने अखबारों में पढ़ी होगी, सारे डिवीज़न में क्या क्या नहीं हुआ। शर्म नहीं आती इन लोगों को? डेमोक्रेसी की बात करते हैं, लोकतंत्र की बात करते हैं, और लोकतंत्र में, डेमोक्रेसी में जनता को अधिकार नहीं कि जहां भी चाहे वो शांतिपूर्ण सभा करे। क्या लोकतंत्र में जनता को अधिकार नहीं है कि वो शांतिपूर्ण सभा करे, जहां भी चाहे शांतिपूर्ण प्रदर्शन करे? राज्यपाल के यहाँ जाना हुआ तो लाखों की तादाद में जाए। क्या ये लोकतंत्र, क्या ये जनता को अधिकार नहीं है लोकतंत्र में? असेंबली के सामने जाए, उनको पूरा अधिकार है। हिंसा करे तो दूसरी बात है, यहाँ पर तो शांति प्रदर्शन हो रहा था, ठीक है, शांति में प्रदर्शन हो रहा था। हमसे मिलने आए पुलिस के एक उच्च अधिकारी ने कहा, बड़े उच्च अधिकारी ने कहा, बड़े उच्च अधिकारी थे, उन्होंने कहा, नाम लेना यहाँ ठीक नहीं होगा कि मैंने दीक्षित जी के मुंह से सुना है कि jaiprakashnarayan नहीं होते तो बिहार जल गया होता। ठीक, यहाँ पर जो है ना उच्च अधिकारी जो आए थे पुलिस के, वो बोले jaiprakashnarayan से कि जयप्रकाश अगर नहीं होते तो ये बिहार जल गया होता। मतलब कुछ बहुत कठोर शब्द का मैं प्रयोग कर रहा हूँ, मैं कठोर शब्द का प्रयोग नहीं करता, लेकिन यह नीचता का व्यवहार है। अगर कोई डेमोक्रेसी का दुश्मन है तो वे लोग दुश्मन हैं जो जनता के शांतिमय कार्यक्रमों में बाधा डालते हैं। अगर कोई लोकतंत्र का दुश्मन है ना तो वो लोग दुश्मन हैं जो शांतिमय कार्यक्रमों में बाधा डाल रहे हैं, उनकी गिरफ्तारी करते हैं, उन पर लाठी चलाते हैं, गोलियाँ चलाते हैं। यह डेमोक्रेसी है?
जनता पर लाठी चलाना, गोलियां चलाना, क्या ये लोकतंत्र है? इससे बदलना चाहती है जनता। jaiprakashnarayan, छात्र, युवक सभी लोग बदलना चाहते हैं, क्योंकि जो भी आंदोलन इस देश में आज उठेगा उसका नेता युवक रहेगा, छात्र रहेगा, इसमें कोई संदेश नहीं है हमको। आज जो भी आंदोलन होगा उसमें युवक छात्र ही रहेगा, ठीक है। मित्रों, एक बात तो यह कहनी थी, मैं जानता हूं कि डॉक्टर रहमान यहाँ बैठे होंगे, इस सभा में आप ही लोगों के बीच डॉक्टर रहमान बैठे होंगे, तो वे कुछ चिंता में पड़े होंगे कि इस जोर मतलब इस जोर से बोलने का असर मेरे हृदय पर बुरा होगा। मैं भी समझता हूँ, अब ज़रा अप-, अपने आप को मैं बांध कर बोलूँगा, ठीक है। अभी हाल ही में मैं वेल्लोर में था, वेल्लोर में तो हमारे परम मित्र और स्नेही उमाशंकर दीक्षित पटना आए थे। दीक्षित जी, दीक्षित जी भी जो है ना, ये भी jaiprakashnarayan के जो है ना मित्र ही रहते हैं, ठीक। उन्होंने मेरे संबंध में कुछ अच्छी बात कही, साथ साथ कई प्रश्न भी उठाए। मेरा उनका बहुत पुराना संबंध है दीक्षित जी से और jaiprakashnarayan से, मतलब बहुत पुराना संबंध था। बत्तीस तैंतीस आंदोलन, उन्नीस सौ बत्तीस और तैंतीस का आंदोलन जो चला था उसमें भी दीक्षित जी जो है ना jaiprakashnarayan का साथ दिए थे, ठीक है। उस समय दीक्षित जी से हमारा परिचय और हमारी घनिष्ठता मित्रता हो गई थी, ठीक है। तो कुछ ऐसे मित्र हैं जिनके भाव अच्छे थे, हमारे पुराने मित्र जो सोशलिस्ट पार्टी में थे या जो नहीं थे, सभी चाहते थे कि jaiprakashnarayan और इंदिरा जी में कुछ मेल मिलाप हो। मतलब यहाँ पर jaiprakashnarayan बोल रहे हैं कि मेरे जितने भी मित्र थे, मेरे जितने भी दोस्त थे, वो सभी लोग चाहते थे कि मेरे में, यानी कि jaiprakashnarayan और इंदिरा गांधी में मेल मिलाप हो जाए। तो मित्रों, मैं यहाँ पर आप लोगों को बता दूँ, मेरा किसी व्यक्ति से झगड़ा नहीं है, किसी व्यक्ति से कोई झगड़ा नहीं है, चाहे वो इंदिरा जी हो या फिर कोई और हो। हमें तो नीतियों से झगड़ा है, सिद्धांतों से झगड़ा है, कार्यों से झगड़ा है। जो कार्य गलत होंगे, जो नीति गलत होगी, जो सिद्धांत, जो प्रिंसिपल गलत होंगे, जो पॉलिसी गलत होगी, चाहे वो कोई भी करे, मैं विरोध करूंगा अपनी अकल के मुताबिक, ठीक है। हम लोग इन्हीं की तरह नौजवान थे तो उस ज़माने में, लेकिन यह ज़रूरत होती थी कि हम लोग कि बापू के सामने हम ये कहते थे कि हम नहीं, हम नहीं मानते हैं बापू यह बात। मतलब जब भी गांधी जी कोई काम करते और जो काम हम लोग को गलत लगती तो हम लोग डायरेक्ट बोल देते थे गांधी जी से कि हम लोग ये बात नहीं मानेंगे, ये गलत है। तो बापू भी जो है ना उस वक्त प्रेम से हमको समझाते थे, ठीक। बापू भी उतना जो है ना वो दिल पर नहीं लेते थे, मतलब मुझको डांटते नहीं थे, अच्छा से समझाते थे। किंतु बापू की मृत्यु हो गई और मृत्यु के बाद कई वर्षों के बाद उन्नीस सौ चौवन में मैं सर्वोदय में आ गया, ठीक। और जवाहरलाल नेहरू जो थे वो मेरे बड़े भाई के समान थे, इनफैक्ट मैं उनको भाई भी कहता था। और उनको भी जब वो भी कोई काम करते थे और मुझको गलत दिखाई देता था तो मैं उनका भी विरोध करता था। और यहाँ इंदिरा जी से जो मेरा मतभेद है वो जवाहरलाल नेहरू से जो मतभेद था उससे कई ज़्यादा मतभेद इंदिरा गांधी से है। जवाहरलाल नेहरू से तो मेरा मतभेद तिब्बत के मामले में था, चीन के मामले में था, हंगरी के मामले में था, लेकिन उससे कई ज़्यादा मतभेद है मुझे इंदिरा गांधी से, मैं उन इंदिरा गांधी के खिलाफ हूँ, ठीक। और एक बात, अब एक बात ले लीजिए जिसके चलते बहुत ज़्यादा करप्शन राजनीति में है, वह क्या है पता है? इलेक्शन का खर्चा, चुनाव का खर्चा, जिसकी वजह से सबसे ज़्यादा राजनीति में करप्शन होता है। करोड़ों रुपए वे चुनाव पर खर्च करेंगे, एक तरफ गरीबी हटाओ का नारा लगाएंगे, समाजवाद का नारा लगाएंगे, और यह सब रुपया ब्लैक मार्केटियर लोगों से आप इकट्ठा करेंगे और अनअकाउंटेड मनी, करोड़ों रुपए जिनका कोई हिसाब नहीं, कोई किताब नहीं, ठीक है। मतलब जो इलेक्शन होता है, चुनाव होता है, तो चुनाव का खर्चा करोड़ रुपए खर्च हो जाते हैं जिसका कोई हिसाब किताब नहीं होता है, ठीक है। ये सब कहाँ आते हैं? ये ब्लैक मार्केटियर लोगों से इकट्ठा किए जाते हैं, ठीक है। आज से नहीं, बरसों से मैं पुकार रहा हूँ कि भाई इस चुनाव की पद्धति में आमूल परिवर्तन होना चाहिए, चुनाव का खर्च कम करना चाहिए। अगर चाहते हैं आपकी गरीब उम्मीदवार खड़ा हो सके, मजदूर उम्मीदवार खड़ा हो सके, किसान उम्मीदवार खड़ा हो सके, तो गरीब पार्टी, जो गरीब पार्टी है वो अपने उम्मीदवार खड़ा कर सके। तो मेरा तो कोई बात सुनता ही नहीं है। अब अगर आप लोग चाहते हैं कि कोई गरीब उम्मीदवार खड़ा हो सके तो ये चुनाव का खर्च कम करना चाहिए। लेकिन जब मैं कोई नई बात कहता हूँ तो उसको समझने की कोशिश ही कम होती है या फिर होती ही नहीं है। यहाँ पर बोल रहे हैं jaiprakashnarayan कि जब भी मैं कोई नई बात कहता हूँ ना तो लोग उसको समझने की कोशिश ही नहीं करते या फिर उसको समझते ही नहीं हैं, ठीक। तो क्या है मेरा कहना संक्षेप में यह है कि आज की परिस्थिति में आम जनता को, आम मतदाता को केवल इतना ही अधिकार प्राप्त है कि वह चुनाव में अपना मतदान करे, परंतु मतदान प्रक्रिया न तो स्वच्छ और स्वतंत्र होती है, न उम्मीदवारों के चयन में मतदाताओं का हाथ होता है और न चुनाव के बाद अपने प्रतिनिधियों पर उनका कोई अंकुश रहता है। मैं इन दोनों कमियों को दूर करने का प्रयत्न कर रहा हूँ। अपना देश जो है पिछड़ा हुआ है, इसलिए बावजूद इसके कि हमने लोकतंत्र की स्थापना की है, हमारा भारत देश में लोकतंत्र स्थापित है, लेकिन फिर भी लोकतंत्र स्थापित होने के बावजूद भी हमारा देश पिछड़ा हुआ है। क्यों क्यों सोचिए। यहाँ पर बोल रहे हैं कि ऐसी स्थिति में हमारा जो लोकतंत्र है केवल नाम मात्र रह गया है। हम जो भारत देश में लोकतंत्र स्थापित है ये सिर्फ नाम के लिए है, ठीक है। इस पूरी अंतरिम संरचना का इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण तो एक दिन में नहीं हो सकता। जितने भी मंत्री हैं, विधायक हैं, निरंकुश और स्वच्छ होते हैं और जनता की किसी प्रकार का अंकुश उन पर नहीं होता, ठीक है। जनता पर तो मंत्री और विधायकों का अंकुश होता है, लेकिन क्या मंत्री और विधायकों पर जनता का अंकुश होता है? नहीं होता है, ठीक है। सिवा सिवा इस भय के कि अगले चुनाव में जनता यदि चाहे तो उसको वोट नहीं दे, परंतु यह भय भी रुपए, जाति, बल प्रयोग, मिथ्याचरण आदि के कारण निष्प्रभ हो जाता है। अब चूंकि प्रदेश के छात्र, युवक और सर्वसाधारण जनता जागृत हो गई है और वह आगे बढ़ रही है और कुछ नया चाहती हैं, वर्तमान परिस्थिति में परिवर्तन चाहती हैं। अतः परिस्थिति का लाभ उठाकर मैं चाहूँगा कि आज जो असंगठित जनता है उसमें एक ऐसी शक्ति आ जाए कि वह सही आदमी का चुनाव कर सके तथा चुनाव के बाद अपने प्रतिनिधियों के आचरण पर यथासंभव अंकुश रख सके। मतलब मैं चाहता हूँ कि अभी जो चुनाव हो, जनता के अंदर ऐसी शक्ति आ जाए कि चुनाव में ऐसी प्रतिनिधि का वो चयन करे जो कि जनता के हैंडल में वो प्रतिनिधि हो, मतलब जनता उस प्रतिनिधि पर अंकुश लगा सके, क्योंकि हमेशा मंत्री और विधायकों का जो है ना जनता पर अंकुश रहता है। अब कुछ ऐसा नया करना चाहिए कि जनता पर, जनता का जो है ना मंत्री और विधायकों पर अंकुश रहे। इस संबंध में मेरे कुछ सुझाव है। एक तो यह है कि जब विधानसभा का अगला चुनाव हो तो हमारी छात्र संघर्ष तथा जन संघर्ष समितियां मिलकर आम राय से अपना उम्मीदवार खड़ा करे अथवा जो उम्मीदवार खड़ा किए जाएं उनमें से किसी को मान्य करे। यदि किसी समिति के बीच आम राय नहीं होती है तो हम कोई एक ऐसा रास्ता बनाएंगे जिससे आपस में फूट हुए बगैर ये समितियां अपना उम्मीदवार खड़ा कर सकेंगी सक, खड़ा कर सकेंगी या किसी एक उम्मीदवार को अपनी मान्यता दे सकेंगी। इस प्रकार के चुनाव में जनता का एक बहुत बड़ा पार्ट होगा, यानी जनता और छात्रों की संघर्ष समितियां उम्मीदवार के चयन में अपना महत्वपूर्ण रोल अदा करेंगी। मतलब पहला तो ये सुझाव दिए हैं कि जब अगला विधानसभा का चुनाव हो तो हमारी जितने भी छात्र संघर्ष है और जितने भी लोग हैं उनमें से कोई एक उम्मीदवार खड़ा हो, मतलब राय कर कर अपना एक उम्मीदवार खड़ा, अगर राय नहीं होती है, मतलब उम्मीदवार खड़ा करने में दिक्कत होता है, राय नहीं हो पाती है, तो हम कोई एक ऐसा रास्ता अपनाएंगे जिससे आपस में फूट हुए बगैर ये समिति अपना उम्मीदवार खड़ा कर सकेंगी, लेकिन जनता के राय से ही वो उम्मीदवार जो है ना खड़ा होगा चुनाव में। और दूसरी सुझाव यह है कि जो भी उम्मीदवार अमुक चुनाव क्षेत्र से जीतेगा उसके भावी कार्यक्रमों पर कड़ी निगरानी कड़ी निगरानी रखने का काम ये संघर्ष समितियां करेंगी। यहाँ पर दूसरी जो सुझाव है, jaiprakashnarayan बोल रहे हैं और बता रहे हैं कि ये मैं कुछ संघर्ष समितियाँ बनाया हूँ और जब जहाँ पर भी चुनाव होगा उस चुनाव क्षेत्र में जो भी उम्मीदवार जीतेगा जो भी उम्मीदवार जीतेगा तो अब जीतने के बाद वो जो भी कार्यक्रम करेगा, जो भी काम करेगा, उस पर कड़ी निगरानी जो है ये मेरी संघर्ष समितियाँ रखेंगी, ठीक। और अगर उस क्षेत्र का प्रतिनिधि गलत रास्ता पकड़ता है तो उसको इस्तीफा भी देना पड़ेगा। ये मेरी जितनी भी संघर्ष समितियां हैं उस पर निगरानी रखेंगी कि वो कौन कौन सा काम कर रहा है। अगर वो प्रतिनिधि जो जीत गया है, उम्मीदवार जीता है उस क्षेत्र में, अगर गलत काम करता है तो उसको इस्तीफा भी देना पड़ेगा। बोले हैं कि इस सिलसिले में एक और बात स्पष्ट करना आवश्यक है कि जो संघर्ष समितियाँ छात्रों की या जनता की बन गई हैं या बन रही हैं, उनका काम केवल शासन से संघर्ष करना नहीं, बल्कि उनका काम तो समाज की हर अन्याय और अनीति के विरुद्ध संघर्ष करना होगा। यहाँ पर बोल रहे हैं jaiprakashnarayan कि ये जो मैं संघर्ष समितियाँ बनाया हूँ, जो कि आप बोल सकते हैं छात्रों की भी हो सकती है या फिर जनता की भी हो सकती है, इनका सिर्फ ये काम नहीं है कि जो उम्मीदवार जीता है जिस क्षेत्र में उसके कार्यक्रमों पर ध्यान दे, ठीक, जन जो भी जीता है उम्मीदवार जिस क्षेत्र में उस पर अंकुश लगाए, उसका ये भी काम है कि वो समाज को भी देखे कि समाज में भी तो कोई अन्याय नहीं ना हो रहा है, कोई अनीति पैदा नहीं ना हो रही है, और उसके खिलाफ भी वो क्या करे, संघर्ष करे। मतलब उस संघर्ष समिति का तो काम है कि जो उम्मीदवार जीता है, जो भी नेता, जो भी मंत्री बना हुआ है, उसके कामों को देखे कि वो क्या क्या कर रहा है, लेकिन उसका ये भी काम है कि वो समाज को भी देखे कि समाज में अन्याय तो नहीं हो रहा, ठीक। और इस प्रकार से इन समितियों के लिए बराबर एक महत्वपूर्ण कार्य होगा। गांव में छोटे अफसरों या कर्मचारियों की, चाहे वे पुलिस के हों या अन्य किसी प्रकार के, जो खुश जो घुसखोरी चलती है उसके खिलाफ तो संघर्ष रहेगा ही। साथ साथ जिन बड़े किसानों ने बेनामी या फर्जी बंदोबस्तियाँ की हैं उनका भी विरोध ये समितियां करेंगी और उनको दुरुस्त दुरुस्त करने के लिए संघर्ष करेंगी। ठीक है, जो समितियां मैं तैयार किया हूँ, ये जो बड़े बड़े किसान हैं जो बेनामी फर्जी बंदोबस्तियाँ करके जो है ना घपला कर लेते हैं, उनके खिलाफ ये जो है ना संघर्ष करेंगी और उनको दुरुस्त करेंगी। गांव में तरह तरह के अन्याय होते हैं, मेरी कल्पना है कि ये समितियाँ उन अन्याय उन अन्याय को भी रोकेंगी। मतलब गाँव में तरह तरह के अन्याय होते हैं, तो मेरी सब मेरी जो है ना कल्पना है कि जितना भी समितियाँ मैं तैयार कर रहा हूँ, ये समितियाँ उन गाँव के अन्याय को भी रोकेगी। इस प्रकार से जनता की या छात्रों की ये निर्दलीय संघर्ष समितियाँ स्थायी रूप से कायम रहेंगी और केवल लोकतंत्र के लिए ही नहीं बल्कि सामाजिक, आर्थिक, नैतिक क्रांति के लिए अथवा संपूर्ण क्रांति के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य करेंगी ये समितियाँ। ठीक, और यहीं पर जो है ना आप लोग का ये चैप्टर कंप्लीट होता है। बहुत ही लंबा लंबा चैप्टर था, आई थिंक आप लोग को समझ में आया होगा। और कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और लाइक कर देने के बाद चारों तरफ वीडियो को शेयर कर दें अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।